राजनीति में दाव पेच में फंसा यह शहर सिर्फ सियासी गतिविधियों के लिए नहीं, बल्कि इससे कहीं ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जी हाँ दोस्तों, कर्नाटक एक बहुत खूबसूरत टूरिस्ट प्लेस है जहां हर साल बहुत सारे लोग घूमने आते हैं। हम आपको बताएंगे कि कर्नाटक में ज़रूर इन पांच मशहूर चीज़ों का मज़ा लें, क्योंकि कर्नाटक में किसकी सरकार बनेगी इस बात पर अभी भी सस्पेंस बना हुआ है। जिस तरह से आपको पता है कि ताज़ा न्यूज़ ये है कि बीजेपी का मुख्यमंत्री ने शपथ ले ली है और कर्नाटक विधानसभा चुनावों में विधानसभा के नतीजों के बाद अभी सबकी निगाहें टिकी हुई हैं कि किसकी सरकार चलेगी और किसकी सरकार नहीं चलेगी। लेकिन हम इस वीडियो में बात नहीं कर रहे हैं किसी भी तरह के पॉलिटिकल बातों की और ना ही कुछ सियासी दाव पेचों की। हम बात कर रहे हैं कि कर्नाटक एक बहुत ही खूबसूरत टूरिस्ट प्लेस है जहां पर हर साल कई लोग घूमने आते हैं। इस शहर में मौजूद दो मशहूर शहर कुर्ग और मैसूर घूमने वालों के लिए बहुत ही प्रसिद्ध हैं। तो हम आपको बताते हैं कर्नाटक की बहुत ही शानदार प्रसिद्ध चीज़ों के बारे में। सबसे पहले हम आपको बताते हैं जोग फॉल्स के बारे में। अरब सागर में से मिलने वाले इस झरने का पानी कर्नाटक में बिजली बनाने के काम में लाया जाता है। इसके अलावा यह भारत का दूसरा सबसे ऊंचाई से डुबकी लगाने वाला झरना है, क्योंकि इसका पानी सिर्फ एक जगह की चट्टानों के सहारे नहीं बल्कि कहीं से भी शुरू होकर सीधे नीचे गिरता है। इस झरने का एक और हैरान करने वाला फैक्ट यह है कि द्वितीय विश्व युद्ध से भारत लाए जा रहे चांदी से भरा जहाज इस फॉल में पलट गया था, जिससे 48 टन चांदी बरामद की गई। इस खोज ने इतिहास में सबसे बड़ी संख्या और गहरे धातु को फिर से बरामद करने का रिकॉर्ड बनाया है। जी हाँ, जोग फॉल्स। दूसरी हम बात कर रहे हैं वो है हुली मंदिर। दसवीं शताब्दी से कर्नाटक के छोटे से गांव के बेलगाम नामक जिले में मौजूद है यह मंदिर। हालांकि अब ज़्यादा बहुत ही अच्छी और ख़ास हालत में नहीं है, लेकिन भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग इसकी देखभाल कर रहा है। इस मंदिर पर किया गया काम देखते ही बनता है। खास बात यह है कि यहाँ एक या दो नहीं बल्कि इस पूरे ज़िले में बहुत सारे मंदिर मौजूद हैं। तीसरी हम बात करने जा रहे हैं वो है चन्नापटना खिलौना। आपने पूरे भारत में लकड़ी के रंग बिरंगे खिलौने देखे होंगे, जिनमें घर, जानवर, खिलौने, गाड़ियां, कर्नाटक के स्थानीय नर्तक, दूल्हा दुल्हन आदि बने होते हैं। यह खिलौने कर्नाटक की देन है। 18वीं शताब्दी में इसकी शुरुआत जोरों पर हुई और वैसे इन खिलौनों को बनाने की शुरुआत टीपू सुल्तान के काल से हुई थी।
चौथी चीज़ हम जो आपको बताने जा रहे हैं वो आपके मुंह में पानी ला सकता है। हम बात करने जा रहे हैं मंगलोर के खाने के बारे में। कर्नाटक के मंगलोर शहर का खाना बेहद स्वादिष्ट है। यहाँ का खाना खास नारियल को डालकर बनाया जाता है, जैसे कोरी रोटी, नीर डोसा, पिट रोट, ठुकरा मांस और खली। अगर आप खाने के शौकीन हो तो कर्नाटक जाकर इस शहर का यानी कि मंगलोर का रुख जरूर करें। अब हम आपको बताते हैं हम्पी के बारे में। यह जगह बेशक खंडहर हो गई हो, लेकिन इसके बावजूद उसके यह नगर यूनेस्को के विश्व के विरासत स्थलों में शामिल है। इसकी वजह है हम्पी की गोल चट्टानों और टीलों पर बने मंदिर, तहखाने, पानी का खंडहर, बड़े-बड़े चबूतरे और कर्नाटक का खास हम्पी उत्सव। लेकिन इन सब में शानदार है हम्पी का मंदिर। तो इस तरह से तमाम दाव पेचों के बीच जो कि आप टीवी पर देख रहे हैं, हमने आपको कर्नाटक की कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बताई हैं जो कि आपको ज़रूर से ज़रूर पता होना चाहिए। अगली बार आप जब भी कर्नाटक जाएं तो इन पांचों चीज़ों का मज़ा ज़रूर लें। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने वी फॉर Vinnovative को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लें, और जिन लोगों ने सब्सक्राइब कर लिया है उनके लिए थैंक यू सो मच. अगर अभी तक आपने बेल आइकन नहीं दबाया तो उसे भी प्रेस कर दें। हमारा एक ऐप है जिसका नाम है अवेयर बुक्स या ए बी न्यूज़, जिसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। आप उसको भी इंस्टॉल करेंगे तो आपको मज़ा आ जाएगा। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।